यार आपसे एक ज़रूरी बात करनी है मुझे, और वो ज़रूरी बात है परसों की। आप सभी को पता होगा कि परसों रात को दस बजकर छः मिनट पर जितने भी लोग उस टाइम पर मेरी वीडियोस देख रहे थे, उन सभी की वीडियोस एकदम से चलते चलते रुक गई। क्यों? क्योंकि जितने भी चैनल में वीडियोस थी ना, वो सारी की सारी प्राइवेट कर दी गई। चैनल हैक हो चुका था। हैक हुआ था रशिया से। मैं आपको एक फ़ोटो दिखा रहा हूँ, आप खुद देखिए यहाँ साइड में। दस बजकर छः मिनट पर रशिया में बैठे हैकर्स ने मेरे अकाउंट के, मेरे चैनल के password step two verification off किया गया, स्टेप इन ऐड किया गया, बैकअप कोड जनरेट किए गए, रिकवरी ईमेल चेंज की गई, रिकवरी नंबर चेंज किया गया, सब कुछ बदल दिया गया था। मेरे पास नोटिफिकेशन आया सिर्फ कि आपका गूगल पासवर्ड चेंज किया जा चुका है, जबकि मैंने कोई ओटीपी किसी को दिया ही नहीं। तब उस टाइम पर मैं स्क्रिप्ट लिख रहा था, आप सभी के लिए अगली वीडियो की तैयारी कर रहा था, लेकिन धड़ाधड़ मेरे पास एकदम से इतने सारे नोटिफिकेशन आए कि मैं पागल हो गया। मुझे खुद समझ नहीं आ रहा कि हो क्या रहा है ये। मैंने आज तक कभी किसी के साथ कोई शेयर नहीं किया, बट स्टिल ये हुआ, कोई बात नहीं। दस बजकर छः मिनट पर यह सारा कुछ हुआ था। दस बजकर सात मिनट पर आप लोगों ने मुझे बताया, इंस्टाग्राम पर इतने मैसेज करे, मैं क्या ही बताऊं यार। ये वॉच जो स्मार्ट वॉच है, ये वाइब्रेट हो होकर पागल हो गई थी। बहुत देर तक ये भी वाइब्रेट होती रही, लेकिन मैंने जैसे ही एक नोटिफिकेशन इसके अंदर पढ़ा था और तभी मैंने अपना मोबाइल साइड में से उठाकर देखा और सच में बहुत सारे नोटिफिकेशन आए हुए थे। और तभी जो लैपटॉप जिसके ऊपर मैं काम कर रहा था आप सभी के लिए, वहाँ पर अपने चैनल को लॉगिन करना चाहा, लेकिन चैनल लॉगिन हुआ ही नहीं। जिसके बाद मैंने दस बजकर आठ मिनट पर, यानी कि सिर्फ एक मिनट बाद ही चैनल को वापस रिकवर कर लिया था। लेकिन इतनी ही देर में, सिर्फ दो मिनट के अंतराल में, कितना होता है दो मिनट देख लीजिए अब आप, इस दो मिनट के अंतराल में उन हैकर्स ने चैनल के साथ क्या-क्या किया आप यहीं से अंदाज़ा लगा लीजिए। साढ़े सात सौ वीडियोस के आसपास थी और सभी की सभी प्राइवेट, सभी की सभी प्राइवेट। चैनल का नाम चेंज किया गया, चैनल के पासवर्ड चेंज किए गए, स्टेप टू वेरिफिकेशन हटाई गई, बैकअप कोड जनरेट किए गए। इसके अलावा मेरा चैनल जो वेरीफाइड था mysterious dunia के नाम से, उसका नाम बदलकर आर्क इन्वेस्ट कर दिया गया, ए आर के इन्वेस्ट। फिर एक लाइव वीडियो स्टार्ट होती है जिसके अंदर चचा एलोन मस्क बैठे हुए थे और वो बिटकॉइन से रिलेटेड कोई बात कर रहे थे। मैंने नहीं सुनी, मैंने जस्ट देखी थी और वो भी आप सभी ने मुझे रिकॉर्ड कर करके, स्क्रीन रिकॉर्ड कर करके जो दिखाई है वही, मैंने खुद तो देखी ही नहीं थी। जिसके बाद मैंने जैसे ही दस बजकर आठ मिनट पर वापस रिकवर किया चैनल, तभी मैंने जो उसका जो नाम था उसको बदलने में टाइम लगा, क्योंकि अब यूट्यूब एक्सेप्ट नहीं कर रहा था कि पाँच मिनट के अंदर ही आप दूसरा नाम बदल रहे हो चैनल का, वो भी वेरीफाइड चैनल का। इसके अलावा जो लाइव स्ट्रीम चल रही थी उनकी, वो मैंने हटाई वहाँ से। जो भी था हो गया, ठीक है, लेकिन क्या मिला? किसी को कुछ नहीं मिला। छः साल की मेहनत मेरी है, मुझे पता है कैसे संभाल के रखा जाता है, बट दुख तो होता ही है। देखिए मुझे पता है कि जो देखने वाले हैं, जैसे कि आप लोग हैं जो प्यार करते हैं mysterious dunia को, जो प्यार करते हैं मुझे, वो कहीं पर भी आकर देखेंगे, मैं कहीं पर भी चला जाऊंगा वो वहीं पर आकर मुझे देख लेंगे, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन एक प्लेटफॉर्म अगर बना हुआ है किसी का और किसी ने उसके ऊपर इतने सालों की मेहनत लगाई है, अपना पूरा फ्यूचर उसके ऊपर लगा रखा है और फिर उसके साथ ऐसा हो, कहीं ना कहीं दिक्कत ही है। खैर कोई बात नहीं, हो गया। अब धीरे धीरे सॉर्ट आउट भी हो रहा है। अभी तक mysterious dunia का नाम जो था वो मैं चेंज करके वापस mysterious dunia नहीं लिख पा रहा हूँ, क्योंकि मेरा ही नाम है और यूट्यूब कह रहा है कि ये नाम तो पहले ही किसी ने रजिस्टर करवा रखा है, सो आप mysterious dunia वापस नहीं लिख सकते। जिस वजह से मैंने mysterious dunia दुनिया में वाई लगा रखा है, D U N Y A, जबकि पहले था D U N I A, वो वेरीफाइड था। अब यूट्यूब बोल रहा है कि आप वो वाला नाम यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि वो तो किसी और का था। अरे गूगल वालों, आँख खोल लो, थोड़ी सी खोलो, ज़्यादा मत खोलो। लेकिन नहीं, सेट है वो भी सारे, कोई बात नहीं, देखते हैं क्या होता है आगे। हो सकता है मैं रीट्वीट करने के लिए आपको बोलूँ तो प्लीज़ आप लोग थोड़ी सी मदद कर देना। बाकी आज की वीडियो पर चलते हैं। तो आज की वीडियो यकीन मानिए ऐसी है, आज की कहानी यकीन मानिए ऐसी है जिसको बताने से लिटरली मैं डर रहा हूँ। क्यों डर रहा हूँ? क्योंकि वो इतनी दर्दनाक है, इतनी भयंकर है, जिसे सुनकर आपके रोंगटे ना खड़े हो जाए तो मुझे बताना। जी हाँ, हो सकता है अगर आप खाना खा रहे हो तो आपके मुंह से उल्टी निकल जाए। आप प्लीज़ खाने वाने को साइड में रख दीजिए या फिर इस वीडियो को बाद में देख लीजिएगा, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा डिस्टर्बिंग है। एक ऐसी कहानी जिसे सुनकर आपको रात को नींद नहीं आएगी, एक ऐसी कहानी जिसे सुनकर आपका माइंड हो सकता है बहुत ज़्यादा डिस्टर्बिंग स्टेट में चला जाए, लेकिन फिर भी मैं आपको ये बताऊंगा क्या थी एड गीन की कहानी, क्या था उसकी माँ के साथ उसका रिलेशन, उसने क्या कुछ किया था और उसका डेढ़ सौ एकड़ में बना हुआ जो फार्म था वो कैसे एक कब्रिस्तान के अंदर बदल गया, सब कुछ मैं आज आपको बताने वाला हूं। लेकिन उससे पहले मेरा नाम है विकी और आप देख रहे हैं mysterious dunia का एक और बहुत कमाल का एपिसोड। आप प्लीज इस वीडियो को एक लाइक कर दें और कमेंट्स में भी पिक में लिख दें ताकि कल की वीडियो में मैं आपको शाउट आउट दे दूं। सत्ताईस अगस्त उन्नीस सौ छह के दिन लास क्रॉस काउंटी में ऑगस्टा और जॉर्ज के घर एक बच्चा पैदा होता है जिसका नाम एडवर्ड गीन रखा जाता है। और ऐसा नहीं था कि इनके घर में पैदा होने वाला ये कोई पहला बच्चा हो, इनके घर पहले भी एक लड़का था जिसका नाम हेनरी था, यानी कि ये जो हेनरी था वो एड गीन का बड़ा भाई था। इसके अलावा इन दोनों का जो पिता था यानी कि जॉर्ज, वो सारा दिन दारू पीकर नशे में रहता था, जिस वजह से जहां भी उसे लोग काम दिया करते थे वो उसे जल्दी ही लात मारकर बाहर भी निकाल दिया करते थे, क्योंकि कोई नहीं चाहेगा कि उसकी कंपनी में कोई दारू पीकर काम करने आए। और इसी नशे पते की लत की वजह से ऑगस्टा और जॉर्ज के बीच लगातार सारा दिन लड़ाई रहती थी। और अब आप सोच रहे होंगे कि लड़ाइयाँ क्यों करनी है, क्यों ये दोनों आपस में तलाक क्यों नहीं ले लेते, लेकिन यहाँ मैं आपको बता दूं कि ऑगस्टा जो थी वो अपने धर्म में बहुत ज़्यादा विश्वास करती थी और उसका धर्म ये उसको नहीं मानने दे रहा था कि वो उससे तलाक ले ले। इसके बजाय उसने अपनी पूरी एनर्जी अपने दोनों बच्चों पर लगानी स्टार्ट कर दी। वो जस्ट उन दोनों का ख्याल रखती, उसने अपने पति को अपने हाल पर छोड़ दिया था। अब वहां जहां रहते थे लास क्रॉस में, वहां इनके पास कोई काम नहीं था, तो वहां के खर्चे भी इनसे पूरे नहीं हो रहे थे। जिसके बाद इन्होंने सोचा कि यहाँ का सब कुछ बेच बाच कर अपना दूसरी जगह चलते हैं जहाँ थोड़ी महंगाई कम हो और वो अपने खर्चों को आराम से निकाल सके। इसके बाद इन्होंने वशेरा काउंटी के बराबर में ही बने प्लेन फील्ड के अंदर तकरीबन 155 एकड़ में बने एक फार्म हाउस को खरीद लिया और इस फार्म हाउस के अंदर ये पूरा परिवार अब शिफ्ट हो चुका था। सोचकर देखिए, चार लोग हैं सिर्फ और 155 एकड़ जितना बड़ा फार्म हाउस है और उसके अंदर अब ये लोग रह रहे थे। अब यहाँ अगस्ता यानी कि इन दोनों बच्चों की माँ के पास इतनी सारी जमीन थी तो उसके पास मौका था अपने बच्चों को यानी कि हेनरी और एडगेन को इस दुनिया से छुपा कर रखने का। यकीन मानिए लिटरली ये जो माँ थी ये बहुत ही अजीब सी थी। ये अपने बच्चों को बाहर के किसी भी व्यक्ति से बात तक नहीं करने देती थी। पहली बात तो एडगेन तो स्कूल ही नहीं जाता था और हेनरी जब स्कूल जाता था तो तभी उसे आस पड़ोस के लोग दिखा करते थे, तब भी उसे बात करने की इजाज़त नहीं थी किसी से, सिर्फ वो उन्हें देख सकता था। इसके अलावा जैसे वो स्कूल से वापस घर आता उसका बाहर की दुनिया से पूरी तरह से कॉन्टैक्ट खत्म हो जाता। और अगर कभी इनकी माँ इन दोनों में से किसी को भी बाहर के व्यक्ति से बात करते हुए देख लिया करती थी तो यकीन मानिए इन दोनों की बहुत बुरी तरह कुटाई होती। एडगीन भी जल्दी ही स्कूल जाने लगा, लेकिन टाइम बीतने के साथ साथ इन दोनों भाइयों की यानी कि एडगिन और हेनरी की जो मेंटल स्टेबिलिटी थी उसके ऊपर बहुत ज़्यादा फर्क पड़ा। ऑब्वियसली पढ़ना ही था, अगर आप 24 घंटे एक ही कमरे में रहेंगे, इतने बड़े फार्म के अंदर अकेले रहेंगे तो ऑब्वियसली आपकी जो मेंटल स्टेबिलिटी है उसके ऊपर इफेक्ट पड़ेगा। और यहाँ इफेक्ट पड़ा एडगिन के ऊपर भी। एडगिन जब स्कूल जाता था तो वो अपनी क्लास में बैठे बैठे ही अपने आप हंसने लग जाता जोर जोर से, उससे वहाँ कोई बात नहीं करता था, यहाँ तक कि टीचर्स भी उससे दूरी ही बनाकर रखते थे। लेकिन जैसे ही टीचर पढ़ा रही होते थे तभी वो पीछे बैठकर अपने आप हंसने लग जाता, शायद उसके माइंड में कोई अपने ही जोक घूम रहे थे। जबकि घर पर मौजूद अगस्ता उस टाइम पर बाइबल की ओल्ड टेस्टामेंट जो थी, आपको पता ही होगा एक ओल्ड टेस्टामेंट है और एक न्यू टेस्टामेंट है बाइबल, तो वो ओल्ड टेस्टामेंट उस टाइम पर पढ़ा करती थी और उसके अंदर जो पैसेजेस होते थे, उसके अंदर जो पहराज होते थे, उनमें से जो सबसे खतरनाक पहराज होते थे, जो सबसे भयंकर जिसे हम कह सकते हैं, वो पढ़ा करती थी और वो सारे पहराज के जो मतलब थे वो अपने बच्चों के ऊपर इंप्लीमेंट किया करती थी। ये दोनों बच्चे जैसे ही स्कूल से घर आते तो इनकी माँ अगस्ता इन दोनों को समझा देती कि तुम्हें किसी से बात नहीं करनी, स्पेशली किसी भी लड़की से तो बिल्कुल ही नहीं। सोच कर देखिए उसकी माँ उन्हें यहाँ ये समझा रही थी कि हर लड़की एक वैश्या होती है, जैसे ही वो पैदा होती है वो एक वैश्या बन जाती है। मुझे तो समझ नहीं आई ये बात जब मुझे पता लगी इस रिसर्च के टाइम कि उसकी माँ ने इन दोनों बच्चों को ये सब सिखाया था। मेरा दिल दहल गया, क्या वो अपने बच्चों को सिखा रही थी और क्या उन बच्चों के ऊपर अब बीत रही होगी। ये दोनों बातें अब इन दोनों बच्चों के दिमाग में भी बैठ चुकी थी और वहीं इनके पिता पता नहीं क्या क्या नौकरियां कर रहे थे इस फार्म से बाहर निकलकर। इन तीनों को तो पता ही नहीं होता कि उसका बाप आखिर है कहाँ, वो जस्ट उनके पास पैसा पहुंचाता रहता और जस्ट इनका घर से ही चल रहा था। धीरे धीरे टाइम बीतता गया, इन दोनों बच्चों का स्कूल पूरा हुआ और अब दोनों ही स्कूल के बाद करें तो क्या करें, ये दोनों अपने घर बैठ गए और जस्ट इंतजार करने लगे अपनी मौत का। क्यों? क्योंकि इनकी माँ इन्हें बाहर जाने नहीं देती थी और जस्ट इनके ऊपर इतने भयंकर अत्याचार करती थी कि इन दोनों को अब आदत पड़ चुकी थी और दर्द इनको कैसा होता है ये उनको अब पता ही नहीं था क्योंकि इनकी बॉडी अब सुन्न पड़ चुकी थी बिल्कुल। तब आया सन 1944 का समय जब छियासठ साल की उम्र में इन दोनों बच्चों के पिता और अगस्ता के पति यानी कि जॉर्ज लिवर फेलियर की वजह से इस दुनिया से निकल लिए। ऑब्वियसली निकलना ही था, क्यों? क्योंकि दारू इतनी पीता था वो और यहाँ निकलना उसका वैलिड भी था। अब यहाँ जैसे ही इन दोनों के पिता की मृत्यु हुई तो अब यहाँ इन दोनों की माँ यानी कि अगस्ता को डर लगने लगा क्योंकि अब इनके पास पैसे आने के कहीं से कोई जगह नहीं थी और मजबूरन अब इन दोनों बच्चों को इस फार्म से बाहर निकालना पड़ा। जैसे ही इन दोनों को फार्म से बाहर निकाला तो बड़ा बेटा हेनरी, उसने अपने बाप वाली नौकरी ही पकड़ ली। वो लोगों के घर जा जाकर छोटे मोटे उनके काम कर दिया करता था, जैसे कि इलेक्ट्रीशियन वाले, प्लम्बर वाले, कारपेंटर वाले, सब कुछ वो उनके काम कर दिया करता था और जैसे तैसे वो थोड़े बहुत पैसे कमा रहा था। जबकि हमारा एड गेन वो एक बेबी सीटर बन गया, यानी कि लोगों के घर जा जाकर उनके छोटे छोटे बच्चों को संभालता और अभी तक भी उसका जो लिंक था वो बच्चों से ही रहा, कभी बड़ों से नहीं हुआ। जल्दी ही एड को ये पता लग गया कि उसका जो बड़ा भाई है वो एक वहीं रहने वाली सिंगल मदर के साथ रिलेशनशिप में है। मतलब कि उस औरत का जो हस्बैंड था वो उसे डाइवोर्स दे चुका था और वो अब अपने बच्चे के साथ अकेली रहती थी प्लेन फील्ड में, और हेनरी अब उसके साथ रिलेशनशिप में आ चुका था। एडगिन को जैसे ये बात पता चली तो उसने कहा कि या तो तू ये छोड़ दे या फिर मैं जाके मम्मी को बताऊंगा। तो उसने कहा जा जाके बता दे, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। तो अब यहाँ दोनों के अंदर अब थोड़ी डिस्प्यूट्स रहने लगे थे इन दो भाइयों में, क्योंकि दोनों भाई अपनी माँ की आज तक सुनते आए थे, लेकिन अब ये बाहर निकलकर इनको बाहर की हवा लगी और जैसे ही इस हवा में हेनरी आगे चला एडगेन को दिक्कत होने लगी। अब क्योंकि एडगेन तो अपना काम निपटाकर बच्चों को संभाल कर उनको खिला पिलाकर वापस अपने फार्म पर आ जाता था, जबकि हेनरी अपने बाप की तरह चौबीसों घंटे फार्म से बाहर रहने लगा और जब भी घर आता तब उसका दिमाग जो था वो अच्छा होता, मतलब कि उसको बाहर की दुनिया चल रही होती थी, क्योंकि उसे बहुत टाइम बाद ये दुनिया मिली थी। और इसी वजह से उसने अब अपनी माँ की तरफ उंगलियां उठानी शुरू कर दी कि अब आप हमें कुछ नहीं बोलोगे, अब हम आपकी जो बातें हैं वो नहीं मानेंगे। और अब जो थी उस अगस्ता यानी कि इन दोनों की माँ की जो ग्रिप थी वो इन दोनों ही बच्चों से उठ रही थी। हेनरी अब अपनी माँ से लगभग अलग ही रहने लगा और उसे चिंता भी होती थी अपने छोटे भाई एडगिन की, क्योंकि उसे पता था कि उसकी माँ उन्हें गलत सिखा रही है और इससे उनके फ्यूचर पर बहुत गंदा इफेक्ट पड़ने वाला है। वो बार बार एडगिन को समझाता कि देख तू माँ की इतनी बातें मत माना अगर वो गलत हमें सिखा रही है, लेकिन नहीं, एडगिन का दिमाग पागल हो चुका था। उसका अपनी माँ के साथ इतना तगड़ा ऑब्सेशन था कि उसने हेनरी को ही कह दिया कि तुझे मानना है मान, नहीं मानना मत मान, लेकिन मैं तो मानूंगा। इसके अलावा हेनरी एडगेन के सामने ही अपनी माँ को डांटने लगा और कहने लगा कि अब आप हमें कंट्रोल करना बंद करिए। लेकिन ये सब अब उल्टा पड़ा हेनरी के ऊपर। कैसे पड़ा वो मैं आपको बताता हूँ। 16 मई 1944 के दिन ये दोनों भाई एडगिन और हेनरी ये अपने घर के जो फार्म था, इसका इनका फार्म था इतना बड़ा सारा, उस फार्म के जो घास फूस था, जो पीली पड़ चुकी घास थी, उसको सारे को इकट्ठा करके ये आग लगाने वाले थे ताकि थोड़ी साफ सफाई की जा सके। और इन्होंने अपनी वहाँ घास इकट्ठी करके, झाड़ियाँ वगैरह इकट्ठी करके उसको आग लगा दी और वो आग अब आउट ऑफ कंट्रोल हो गई, क्योंकि प्लेन फील्ड के चारों ओर बहुत सारे जंगल मौजूद थे और उस आग ने जंगली रूप धारण कर लिया और वो आग सीधा बढ़ते बढ़ते जंगल की तरफ आगे निकल पड़ी। और अब इन दोनों के हाथों से वो आग कंट्रोल नहीं हुई, वो भी इस आग को बुझाने के चक्कर में इसकी तरफ आगे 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 बढ़ते गए और बढ़ते बढ़ते दोनों एक टाइम पर आकर अलग हो गए। एडगिन अलग भागा, हेनरी अलग भागा, लेकिन एडगिन तो यहाँ उस आग से निकलकर वापस आ गया, जबकि हेनरी नहीं आ पाया। रात हुई, रात होते ही एडगिन पुलिस के पास गया और बताया कि ऐसे ऐसे हम आग लगा रहे थे और वो आग कंट्रोल नहीं हो पाई और अब जाकर देखिए आप, मेरा भाई भी मिसिंग है। तुरंत फायर फाइटर्स की टीम वहाँ पहुँची और पुलिस ने लालटेन और टॉर्च वगैरह लेकर हेनरी को ढूँढने की कोशिश करी और हेनरी मिला अगली सुबह। उसका मुंह नीचे की तरफ था और वो मरा हुआ था, उसके बॉडी में कोई जान नहीं थी। पुलिस ने उठाकर उसकी तरफ देखा और कोई भी यहाँ अनपढ़ भी बता सकता था कि ये एक मर्डर था। क्यों? क्योंकि उसके शरीर पर चोट के निशान थे। अब अगर आग से वो मरता तो आग से जलने के तो निशान होते, लेकिन लिटरली उसके शरीर पर एक भी ऐसा निशान नहीं था, एक छोटा सा भी कोई दाना भी नहीं था जिससे ऐसे लग रहा हो कि ये यहाँ से जला है। नहीं, वो आग की चपेट में बिल्कुल नहीं आया था, वो बिल्कुल एक आग से सुरक्षित जगह पर मृत पड़ा हुआ मिला। कैसे हो सकता था ये? अब एडगिन से पूछा गया कि ये सब क्या है, तो वहाँ इन दोनों ने यानी कि माँ और बेटे ने इस बात को दबाने की कोशिश कर दी कि जनाब कोई बात नहीं, हमारा घर का लड़का है, हम देख लेंगे, छोड़ दीजिए आप इसको, इसका हम कोई केस नहीं बनवाना चाहते, इसको जस्ट हमें सौंप दीजिए और हम लोगों को यही कहेंगे कि आग से मर चुका है। सोच कर देखिए, एक माँ और बेटे ने मिलकर अपने ही बेटे और भाई को कैसे मार डाला, मुझे तो समझ नहीं आया। पुलिस ने भी वहां पर कोई बढ़िया काम नहीं किया, वहां उसकी ऑटोप्सी तक नहीं करवाई, उसका कोई पोस्टमार्टम नहीं करवाया गया, उसका कोई केस तक दर्ज नहीं किया गया। दिन बीतते गए, महीने बीतते गए और अब आ गया 1945 का समय, जब एक शाम एडगिन और उसकी माँ ऑगस्टा पास ही की मार्केट में सामान लेने के लिए गए थे। वो अपने फार्म से बाहर निकले, मार्केट में गए और उन्होंने स्मिथ नाम के एक व्यक्ति की दुकान से सामान वगैरह खरीदा। लेकिन वो जो स्मिथ था वो अपने दुकान के बाहर ही मौजूद एक कुत्ते को बहुत बुरी तरह से विंडो से मार रहा था और यहाँ इस कुत्ते को इस तरह से मरता हुआ देखकर ये दोनों यानी कि ऑगस्टा और एडगिन बहुत ज्यादा डिस्टर्ब हो गए। आप जो सोच रहे हैं उसलिए नहीं, कुत्ता मर रहा है उसलिए नहीं, ये दोनों डिस्टर्ब हुए कि एक महिला उस दुकान के अंदर खड़ी थी और वो स्मिथ को बार-बार रोक रही थी कि इस डॉग को यहीं छोड़ दो, इसको मत मारो, प्लीज मत मारो। और ये दोनों इस बात से डिस्टर्ब थे कि उस महिला ने इस आदमी को डॉग को मारने से क्यों रोका, जब इस महिला ने तो स्मिथ के साथ शादी भी नहीं की है, और अगर शादी नहीं की है तो इसका क्या मतलब बनता है स्मिथ के साथ बोलने का।
ऐसे कुछ विचार रखते थे दोनों। अब अब सोच कर देख लीजिए आप, ये दोनों किस तरह के इंसान थे। और फिर थोड़ा बहुत टाइम बीत गया और तब आया 29 दिसंबर 1945 का दिन, जब ऑगस्टा यानी कि एडगीन की माँ की हार्ट स्ट्रोक से, हार्ट फेलियर से मौत हो गई। अब यहाँ इस चार के परिवार में सिर्फ अकेला एडगीन ही बचा हुआ था। अब वो ही अकेला इस 155 एकड़ के फार्म में रह रहा था। लेकिन यहाँ दिक्कत ये थी कि एडगीन अपनी माँ के मौत के सदमे को बर्दाश्त नहीं कर पाया और वो अब डिप्रेशन में जाने लगा था। जी हाँ, लिटरली उसकी माँ ने फार्म हाउस के अंदर जहाँ जहाँ कदम रखे थे, मतलब कि उस घर में, फार्म हाउस के अंदर जो घर बना हुआ था, जिस जिस कमरे का इस्तेमाल उसकी माँ करती थी, एडगिन ने उन सभी कमरों को पूरी तरह से सील कर दिया, उसका सारा सामान बाहर निकाला और जस्ट पूरी तरह से सील कर दिया ताकि उनको ना ही वो देखे और ना ही उसे अपनी माँ की याद आए। जल्दी ही उसका ये जो घर था बहुत अच्छा था पहले जब उसकी माँ रहा करती थी, लेकिन एकदम से कबाड़ खाना बन चुका था। सारा सामान इधर-उधर ऐसे ही पड़ा रहता, कीड़े चलने लगे थे और यहाँ से अब बहुत गंदी बदबू भी आने लगी थी क्योंकि यहाँ साफ सफाई नहीं की जा रही थी। अब यहाँ एडगिन थोड़े टाइम तक तो डिस्टर्ब रहा, बहुत ज़्यादा रहा, वो दिन रात रोता रहता, लेकिन कुछ ही टाइम बाद अब उसे महसूस होने लगा कि उसे अपनी ज़िंदगी जीनी है और जीने के लिए उसने जस्ट कॉमिक्स पढ़ना शुरू किया, इंसाइक्लोपीडियाज पढ़ता वो, और इंसाइक्लोपीडियाज भी किसके, मेडिकल के, जिसको उसे बिल्कुल भी नॉलेज नहीं थी, लेकिन वो फिर भी मेडिकल इंसाइक्लोपीडियाज पढ़ता, हॉरर कॉमिक्स पढ़ता। वो जस्ट अपने आप को एक अलग ही इंसान अब बना चुका था। और अब 12 साल और बीत गए और तब आया 16 नवंबर उन्नीस सौ सत्तावन का दिन, जब वहीं प्लेनफील्ड के एक दुकानदार जिसका नाम ब्रेनेस वार्डन था, वो अपनी दुकान से गायब हो गए। पूरा दिन वो गायब रहे, उनकी पूरा दिन उनकी जो दुकान थी वो बंद थी। और लोगों ने बताया कि उन्होंने 16 नवंबर उन्नीस सौ सत्तावन के दिन सुबह सुबह साढ़े नौ बजे ब्रेनेस को अपना ट्रक लेकर जाते हुए देखा था। अंतिम बार ब्रेनेस जिंदा तभी देखा गया था। तब यहाँ लोगों को लगा कि वहां पर हंटिंग सीजन चल रहा था, तो हो सकता है कि ब्रेनेस अपने ट्रक पर शिकार वगैरह पर निकला हो। लेकिन पूरा दिन बीत गया, पूरा दिन दुकान बंद रही, अगला दिन भी बीत गया और जब अगले दिन भी ब्रेनेस का कुछ पता नहीं चला तो ब्रेनेस के बेटे ने वहां पुलिस में जाकर कंप्लेंट लिखवाई कि ऐसे ऐसे उसका पिता जो है वो गायब हो गया है, दो दिन हो चुके हैं, अभी तक नहीं आया वो वापस, और आप प्लीज़ जाकर ढूंढिए। तो पुलिस उसके बेटे को साथ लेकर सबसे पहले उसकी दुकान में गई जो कि बंद पड़ी थी, और दुकान का जो मेन गेट था वो खोलते ही अंदर गए वो, और वहाँ एक रजिस्टर मौजूद था और रजिस्टर के बराबर में खून के दाग धब्बे पड़े हुए थे। वो खून सूख चुका था क्योंकि वो खून दो दिन पुराना था। अब ये खून किसका था ये आगे आपको पता लगेगा। इसके अलावा जब उन्होंने वो रजिस्टर देखा, उस रजिस्टर के अंदर ब्रिनीस दुकान में आने वाले हर कस्टमर की एंट्री किया करते थे और उस एंट्री के मुताबिक 16 नवंबर उन्नीस सौ सत्तावन के दिन ही सुबह सुबह साढ़े आठ बजे के आसपास एक एडवर्ड गेन नाम का बंदा जो था उसके दुकान से एंटी फ्रीज यानी कि एक सामान होता है जो किसी भी चीज़ को जमने नहीं देता लेकिन उसे ठंडा रखता है, और वो एंटी फ्रीज ही वहाँ खरीदने आया था। यहाँ एडवर्ड गीन एंटी फ्रीज क्यों खरीदने आया था ये भी आपको आगे पता लगेगा। खैर, अब यहाँ एडवर्ड गीन की उस रजिस्टर के अंदर आखिरी एंट्री थी और सबसे पहले अब पुलिस को वही पूछना था एडवर्ड गीन से कि आखिर तुम वहाँ से क्या लेने गए थे और जिस टाइम पर तुम ब्रिनीस से मिले यानी कि दुकान के मालिक से मिले तब उस दुकान के मालिक के हाल क्या थे, उसका हाव भाव क्या था। जिसके बाद पुलिस सीधा उसके घर गई और बेल बजाई। बेल बजाते ही वो बाहर आया और उसे पुलिस ने झप लिया। अगर पुलिस उसी टाइम पर उसके घर के अंदर थोड़ा झाँक लेती तो यहाँ मामला कुछ और ही होता। खैर, पुलिस अब उसे झपते ही अपने साथ पुलिस स्टेशन लेकर आई और पूछा कि बताओ तुम्हारा ब्रिनीस के गायब होने से क्या लेना देना है। उसने कहा जनाब मेरा कुछ लेना देना नहीं है, मैं जस्ट अपना सामान लेने गया था। क्या सामान लेने जाना भी जुर्म हो गया? अब अगर आप भी अब वहाँ जाते तो सामान ही लेकर आते, मैं भी ऐसे नॉर्मली सामान ही लेकर आया था, अब इसमें मैं क्या करूँ अगर मेरी उसमें लास्ट एंट्री है तो। तो यहाँ पुलिस को उसकी बातों पर विश्वास नहीं हुआ और पुलिस ने उसके घर के अंदर सर्च वारंट जारी करवा लिया। अब एडवर्ड जो था वो जेल के अंदर ही बंद था और पुलिस अब सर्च वारंट के साथ उस फार्म हाउस के अंदर पहुंची और फार्म हाउस के अंदर जो घर बना हुआ था उस घर को खोला और घर को खोलते ही यकीन मानिए अमेरिकन इतिहास तो छोड़िए, दुनिया के इतिहास में ही ऐसा कोई क्राइम सीन कभी पुलिस ने देखा ही नहीं था। क्योंकि अब जो मैं आपको बताने वाला हूँ वो बहुत ज़्यादा डिस्टर्बिंग है। प्लीज़ मैच्योर ऑडियंस ही इस वीडियो को आगे देखे। सबसे पहले उन्हें उस लिविंग एरिया में, जो उस घर का लिविंग एरिया था जहाँ सोफ़ा वगैरह भी रखा हुआ था, उस सोफे के ऊपर एक लंबा सा डंडा लगा हुआ था, मतलब कि वो इस एंड से लेकर उस एंड तक यानी कि दोनों दीवारों के बीच में लगाया गया था। और उस डंडे पर, लोहे के डंडे पर ब्रिनीस की जो लाश थी वो लटकी हुई थी, वो भी उल्टी और वो भी बिना स्किन के, बिना खाल वगैरह के। उसकी सारी जितनी भी शरीर से खाल थी वो सारी उधेड़ दी गई थी, लेकिन उसकी लाश अभी भी पहचान में आ रही थी क्योंकि उसके मुंह की जो खाल थी, उसके मुंह की जो स्किन थी वो नहीं उतारी गई थी, लेकिन वो इस तरीके से उल्टी लटक रही थी और उसे ऊपर रस्सी से बांध कर उस लोहे के डंडे से बांधा गया था और ब्रिनीस इस तरह से लटक रहा था उल्टा। ये देखते ही पुलिस वाले अब परेशान हो गए कि ये क्या बना दिया इसने। तो जैसे ही पुलिस ने अब उसको देखा, उनके हाथ पैर फूल गए और उनकी हिम्मत ही नहीं हुई कि वो इस घर की अच्छी तरह से छानबीन करें। वो आधा घंटा बाहर आए, बैठे, उन्होंने सांस लिया क्योंकि अंदर बहुत गंदी बदबू थी। जिसके बाद उन्होंने फिर से हिम्मत करके अब फिर से वो अंदर घुसे और अब अच्छी तरीके से मुंह पर कपड़ा वगैरह बांध कर अंदर घुसे थे और उन्होंने फिर से अब जांच शुरू करी। यकीन मानिए आगे जो जो चीज़ मिलती गई वो क्राइम सीन आप इमेजिन भी नहीं कर सकते। पुलिस जैसे जैसे छानबीन करती गई, उन्हें हर ड्रॉर में, हर जगह, हर कोने में हड्डियां मिल रही थी और वो हड्डियां किसी और की नहीं बल्कि इंसानों की ही थी। इसके अलावा पुलिस को वहां कुछ कटोरियां मिली जो दिखने में बहुत सुंदर लग रही थी, लेकिन पुलिस हैरान हो गई और उनके हाथ से वो कटोरियां छूटकर नीचे गिरने लगी जब उन्हें पता चला कि ये तो असली इंसान की खोपड़ी, यानी कि हमारा जो मुंह होता है इसके अंदर जो हमारा खोपड़ी है, उस खोपड़ी के इस हिस्से को काट कर जो ऊपर वो गोल गोल बचता है, बाकी वो अगर हम उतार दे ढक्कन सा, वो जो गोल गोल बचता है, अगर वो कटोरी की तरह भी इस्तेमाल किया जा सकता है। और ऐसी पुलिस को वहाँ आठ कटोरियाँ मिली और वो इस तरीके से लाइन में रखी हुई थी और उनके अंदर पता नहीं क्या अजीब सा बदबूदार चीज़ रखी हुई थी। उन आठ कटोरियों को देखकर पुलिस वाले हैरान हो गए कि ये क्या है, ये कैसे कटोरियाँ इसने बनाई। इसके अलावा बाकी का जो उनका खोपड़ी का हिस्सा था वो भी इन कटोरियों के साइड में ही रखा हुआ था और ये भी यहाँ कुछ नहीं था। इसके बाद जो मिलने वाला था उन्होंने पुलिस के साथ साथ आपके भी अब रोंगटे खड़े कर देगा। आपको पता होगा कि हम कूड़ा वगैरह उठाने से पहले दस्ताने वगैरह पहन लेते हैं, तो यहाँ एड गीन जो था वो साफ सफाई से थोड़ा ज़्यादा प्यार करता था और वो भी इस कूड़ा वगैरह उठाने से पहले दस्ताने पहनता था। लेकिन आप पहनते होंगे दस्ताने रबड़ के या फिर पॉलीथीन के, लेकिन एड गीन दस्ताने पहनता था इंसानी चमड़ी के। जी हाँ, उसने इंसानी चमड़ी को काट कर उसको सीला हुआ था और बिल्कुल दस्ताने बनाए हुए थे। आप खुद देख लीजिए, आपकी स्क्रीन पर दिख रहे होंगे। इसके अलावा आपके घर में कुर्सियां मौजूद होंगी, ऑब्वियसली होंगी, और आप उनके ऊपर डेली बैठते भी होंगे, लेकिन आपने अपनी कुर्सी के ऊपर वो जो फोम आता है जो लगा लगाया आता है वो लगवा रखा होगा या फिर वैसी कुर्सी ले रखी होगी। लेकिन यहाँ कुर्सी तो एड गीन के पास भी थी, तो क्या वो उसके ऊपर फोम लगवा के रखता था? उहुं। उसने अपनी कुर्सी की गद्दी बनाने के लिए इंसानों के जो हिप्स होते हैं, कूल्हे होते हैं, उनको काटा, ऊपर ऊपर से काट कर अलग कर दिया और वो जो उसको माल तैयार हुआ मिला उसको उसने प्रेस करके उसको प्लेन करके गद्दी बनाई अपने लिए कुर्सी की। इसके अलावा जब पुलिस ने एक उसके ड्रॉर को खोला, उसके अंदर पुलिस को एक पुड़िया मिली और उस पुड़िया को जब पुलिस ने खोलकर देखा तो पुलिस भी हैरान हो गई। क्यों? क्योंकि उसके अंदर इंसानी होठों को काट कर रखा गया था और वो होठ किसी एक के नहीं थे बल्कि सात आठ लोगों के थे। फाइनली अब पुलिस तलाश करते करते एड गीन की अलमारी तक पहुंची। अभी तक तो जो मिल रहा था वो छोटा-छोटा सामान था। अब जो पुलिस ने जैसे ही उसकी अलमारी खोली तो अंदर बहुत सारे कपड़े मौजूद थे। अच्छी बात है, लेकिन तब क्या होगा जब मैं आपको कहूं कि वो सारे कपड़े इंसानी चमड़ी से बनाए गए थे। T shirt, shirt, lower, pant, jeans, सब कुछ इंसानी चमड़ी को काट कर सील कर बनाया गया था। क्या बकवास थी ये, आप सोच भी नहीं सकते वहां का हाल क्या था। इतनी वहां पर बदबू आ रही थी और अब पुलिस को ये सब कुछ मिलता जा रहा था। इसके अलावा जब पुलिस ने उसी अलमारी के ड्रॉर को खोलकर देखा तो उसके अंदर वहां एक ऐसी चीज मिली जिसे देखकर आप हैरान हो जाएंगे। उसको मैं बताने से भी थोड़ा वो कर रहा हूँ, परहेज कर रहा हूँ, लेकिन मैं फिर भी आपको बता देता हूँ। जी हाँ, पुलिस को वहाँ एक बेल्ट मिली। वो बेल्ट चमड़ी की थी, नॉर्मल चमड़ी नहीं। वो बेल्ट महिलाओं के ब्रेस्ट से निपल्स को काट काट कर लाइन में जोड़ जोड़ कर उन निपल से वो बेल्ट बनाई गई थी। आप खुद सोच लीजिए क्या आदमी था एडवर्ड कीन जिसने ऐसा कुछ यहाँ सामान तैयार किया हुआ था इंसानी चमड़ी के साथ। इसके अलावा उसने अपने घर पर नौ अलग-अलग तरह के फेस मास्क बना रखे थे और वो फेस मास्क नौ अलग-अलग इंसानों के थे। अब मुझे तो समझ नहीं आया कि ये फेस मास्क क्या दिखा रहे हैं, वो दिखाना क्या चाहता है, ये किन लोगों के फेस मास्क हैं। इसके अलावा यहाँ पर अब तक की दिल दहला देने वाली चीज़ पुलिस के हाथ लगने वाली थी। पुलिस को एक कॉर्नर में एक थैली मिली और जैसे ही पुलिस ने उस थैली को खोलकर देखा, अंदर बहुत सारे कीड़े चल रहे थे और वो कीड़े किसी और को नहीं बल्कि अंदर मौजूद पाँच इंसानी दिल जो उस थैली के अंदर पड़े थे, उस इंसानी दिल के अंदर वो कीड़े अब चल रहे थे। एक जूते का डब्बा साइड में पड़ा हुआ मिला और उस जूते के डब्बे में महिलाओं के गुप्तांगों को काट काट कर रखा गया था और वो टोटल गुप्तांग नौ थे, यानी कि नौ महिलाओं के शरीर के हिस्सों को काट काट कर उस जूते के डब्बे में रखा गया था। इन सब के अलावा वहाँ पर तकरीबन पंद्रह से सोलह लोगों के नाखूनों को काट काट कर फ्रिज में रखा गया था। कैसा मूर्ख आदमी था, नाखून क्या खराब होने की चीज़ थी, जो बाकी सब तो सारा सामान तो उसने बाहर रखा हुआ है जो सड़ने वाला था, और नाखून को इतनी संभाल कर उसने फ्रिज में रखा हुआ है। इसके अलावा भी यहाँ बहुत सारी चीज़ें मिली थी, लेकिन मैं यकीन मानिए आपको वो बताना नहीं चाहता, वो बहुत ज़्यादा डिस्टर्बिंग है। आंतों से उसने रस्सियाँ बना रखी थी, इससे ज़्यादा मैं कुछ नहीं बोलूँगा। खैर, अब यहाँ बारी थी एडवर्ड गीन से पूछताछ की कि ये सब क्या उसने बना रखा है। तो यहाँ उसने पुलिस को बताया कि 1945 में जब उसकी माँ इस दुनिया से गई, उसके बस में कुछ नहीं रहा, वो पागल हो चुका था और इसी पागलपन से बाहर आने के लिए उसने सोचा कि क्यों ना वो उसकी माँ को दोबारा से जिंदा कर ले। और इसी चक्कर में सन उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर उन्नीस सौ बावन तक पूरे पाँच सालों तक वो अपने आसपास मौजूद तीन कब्रिस्तानों में डेली रात को जाता और इंतजार करता कि क्या किसी ने कोई नई लाश इसके अंदर दफनाई है या नहीं। और जैसे ही कोई नई लाश उसके अंदर दफनाई जाती, वो रात के समय उस नई लाश को निकाल कर अपने साथ ले आता, जबकि लोग बेचारे अपनी जो सगे संबंधियों की लाश अपनी दफना कर जाते थे, अगले दिन आकर वो उस मिट्टी की पूजा भी करते थे। उनको क्या पता होता था कि रात को ही उनकी लाश को कोई झपके ले गया। बेचारे मिट्टी की पूजा कर रहे थे खाली, अंदर तो कोई था ही नहीं। जिसके बाद जैसे ही वो लाश को लेकर आता तो यहाँ एडगिन उस लाश में से अपनी माँ से मिलते जुलते सामान को निकाल लेता। वो असल में अपनी माँ को तैयार कर रहा था। इन सभी लाशों को काट काट कर, इन सभी लाशों के सामान को निकाल निकाल कर वो एक इंसान बनाना चाह रहा था जो उसकी माँ के जैसा दिखे। उसने खुद पुलिस को बताया कि तकरीबन चौदह जो लाशें थी उसने उन कब्रिस्तानों से बाहर निकाली और इसके अलावा दो जिंदा महिलाओं का जो उस फार्म में काम करने के लिए उसने रखी थी उन्हीं का मर्डर कर डाला। और फाइनली जो पंद्रहवां जो उसका विक्टिम था वो था ब्रेनेस वार्डन। उसका भी उसने मर्डर क्यों किया वो मुझे आज तक पता नहीं चल पाया। पहले तो पुलिस को विश्वास ही नहीं हुआ कि एक अकेला आदमी इतनी बड़ी कब्र को खोद सकता है रात के टाइम पर और खोदने के बाद उसमें से बॉडी निकाल कर वापस उस मिट्टी को अंदर भर सकता है, क्योंकि आपको पता ही है कि इतना बड़ा गड्ढा होता है, छः फुट गहरा होता है और उसके नीचे वो दफनाई जाती है। इतनी मिट्टी कैसे वो खोदता होगा और फिर बाद में लाश को भी अपने साथ लेकर जाना, क्या वो थकता नहीं था? तो पुलिस को यह विश्वास नहीं हुआ कि वो अकेला ये काम नहीं कर सकता। जिसके बाद उसने पुलिस को अकेले ही पुलिस स्टेशन के अंदर ही, जी हाँ, गड्ढा खोद कर दिखाया, जिसके बाद पुलिस को विश्वास हो गया कि हाँ ये पुराना पापी है और ये कर सकता है। जिसके बाद उसने इन लाशों से लगभग लगभग वो सारे कपड़े तैयार करे जो उसकी माँ पहना करती थी, जिस तरह के उसकी माँ पहना करती थी। और जैसे ही वो एक शरीर तैयार कर रहा था जो उसकी माँ की तरह दिखता, और वो डेली सुबह उठकर अपनी माँ को वही इंसानी चमड़ियों से बने हुए कपड़े पहनाता। सोचकर देखिए ये आदमी कर क्या रहा था। जिसके बाद 21 नवंबर उन्नीस सौ सत्तावन के दिन उसके ऊपर फर्स्ट डिग्री मर्डर के चार्ज लगाए गए और अब उसे कोर्ट में पेश किया जाना था। लेकिन इससे पहले कि उसे कोर्ट में पेश किया जाता, उसका मेडिकल किया जाना था और यहाँ मेडिकल में वो स्किज़ोफ्रेनिया से पीड़ित मिला। स्किज़ोफ्रेनिया आपको पता ही होगा कि क्या बीमारी है, मैंने आपको काफ़ी वीडियोस में बताया है। इस बीमारी में इंसान अपने ऊपर काबू नहीं रख पाता, वो और ज़्यादा अंदर अंदर डिप्रेशन में जाता जाता है और वो कुछ ऐसे काम करने लगता है जो उसे नहीं करने चाहिए थे। जिसके बाद कोर्ट ने आदेश दिया कि इसे पहले हॉस्पिटल में भर्ती करवाओ और यहाँ उसका अमेरिका के एक हॉस्पिटल में पूरे ग्यारह सालों तक इलाज चला और टाइम आया उन्नीस सौ अड़सठ का और फिर नवंबर उन्नीस सौ अड़सठ में उसे कोर्ट में पेश किया गया, जहां अब उसे सज़ा मिलने वाली थी जज द्वारा। यहाँ सबसे पहले उससे पूछा गया कि ब्रिनेस को तुमने क्यों मारा, तो यहाँ कोर्ट में उसने बताया कि मुझे याद भी नहीं है आज तो सही से कि मैंने ब्रिनेस को मारा भी नहीं था। एक्चुअली मैं उस टाइम पर उसकी दुकान से सामान लेने गया था और मेरे पास अपनी खुद की जो लाइसेंसी हथियार थी वो मौजूद थी और जैसे ही मैं उसे सामान ले रहा था तभी मैंने अपनी जो लाइसेंसी बंदूक थी उसकी जेब में थी वो उसने निकाली और जस्ट गलती से वो फायर हो गई और वो गोली सीधा जाकर ब्रिनेस की छाती में लगी और वो वहीं पर मर गया। अब मैं अपने आप को बचाने के लिए उसकी बॉडी को वहीं से उठाकर उसी के ट्रक में लाद कर वहाँ से अपने सीधा फार्म पर ले आया और जाकर उसे को उल्टा टांग दिया। इसीलिए वहाँ पर वो जो रजिस्टर में लास्ट एंट्री एडवर्ड की ही थी और वहाँ खून के निशान पड़े हुए थे। लेकिन अभी भी कोर्ट को थोड़ा शक हो रहा था कि ये पूरी तरह से ठीक नहीं है और कोर्ट ने फिर से उसका मेडिकल करवाने के आदेश दिए और मेडिकल में फिर से ये आया कि वो अभी फिट नहीं है, वो अभी भी मेंटल स्टेबल नहीं है। जिसके बाद आया 26 जुलाई उन्नीस सौ चौरासी का दिन, जब एडवर्ड गेन इस दुनिया से चल बसा उसी हॉस्पिटल में। आस पड़ोस में रहने वाले लोगों को जब ये बात पता चली कि उनके बीच में एक राक्षस रहा करता था और वो फिर भी उस राक्षस से बच गए, तो यकीन मानिए सभी ने चैन की सांस ली। लेकिन अब उसका जो घर था वो 155 एकड़ वाला, वो सरकार द्वारा नीलाम किया जाना था। लेकिन नीलाम करने से पहले सरकार ने उसे एक टूरिस्ट अट्रैक्शन बना दिया और बहुत दूर दूर से लोग उसके घर को देखने आने लगे। आप खुद देख लीजिए उसका घर ये था और पता नहीं क्या हुआ, सिर्फ छः सात सालों में ही उसके घर में किसी टूरिस्ट ने आग लगा दी और उसका घर पूरा जलकर राख हो गया। अब वहाँ सिर्फ वो खाली ज़मीन बची थी जंगलों वाली। इसके अलावा जो उसकी गाड़ी थी उसकी भी नीलामी की गई और आज भी उसकी जो गाड़ी है वो एक म्यूजियम में खड़ी है और उसे एड गेन गूल कार के नाम से जाना जाता है। बेशक उसने कितने ही भयानक काम किए हों, लेकिन पब्लिक ने फिर भी उसके ऊपर ठंडी निगाह बनाकर रखी हुई है। उसके ऊपर तीन फिल्म बन चुकी हैं, सोच कर देखिए वो कितनी पॉपुलैरिटी गेन कर गया। बेशक कोई भी सीरियल किलर कितना ही भयंकर काम क्यों ना करता हो, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं मुझे ये बात महसूस होती है कि हम सभी का उनके साथ कोई ऑब्सेशन है। मतलब कि हम उनकी जो मूवीज़ होती हैं, उनसे रिलेटेड जो डॉक्यूमेंट्रीज होती हैं, उन्हें देखकर अपने आप को एंटरटेन करते हैं। पता नहीं ये सही है या गलत, ये बात आप मुझे बताइएगा। खैर, पॉडकास्ट वाले चैनल को प्लीज़ यार सब्सक्राइब कर लो, बहुत धीरे धीरे ग्रो हो रहा है, आपकी ज़रूरत है मुझे, प्लीज़ उसको जाकर सब्सक्राइब कर लो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। कल उसके ऊपर नई वीडियो आएगी। और यार साथ ही मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लो यार, क्या जाएगा आपका, क्लिक कर दो ना यार, एक लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ पर मैं आज की वीडियो से रिलेटेड एक स्टोरी लगाने वाला हूँ। सो मैं पिछली वीडियो की लगा नहीं पाया क्योंकि उस टाइम पर चैनल हैक वगैरह हो गया था, तो मैं उसमें बिजी हो गया था। So I am so sorry about it. So आप प्लीज़ आज मुझे फॉलो कर लो, साठ हज़ार पूरे करवा दो जल्दी से, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। खैर पिछली वीडियो का शाउट आउट मीनाक्षी स्वेन को and comment pick me to get shout out in next video. आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट्स में वो भी बता दें। मिलते हैं अगली वीडियो में, ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।